हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job Hub पे। और आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं HSSC CET update जो रहेगी भाई 20 ग्रुप के बारे में रहेगी। तो क्या खबर है, निकल के आई है और अब आगे क्या होगा वो सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पहले भी मैंने वीडियो डाल दी थी, जैसे ही कोर्ट केस की अपडेट आई थी उस पर भी वीडियो बनाई थी। मतलब जो भी अपडेट आती है उसके ऊपर वीडियो आपको मिल जाती है भाई इस चैनल पे। ठीक है, आज डिस्कस करेंगे और बुरी खबर है भाई सभी दोस्तों के लिए। तो चलते हैं भाई, देख लेते हैं क्या है। ये देखिए, हमारे 20 ग्रुपों के नियुक्त कर्मचारियों की नौकरी बचाने के लिए हाई कोर्ट ने पुनर्याचिका दायर कर सक करे सरकार। भाई सरकार पुनर्याचिका दायर करे, रिव्यू पिटीशन डाले दोबारा से 20 ग्रुपों को बचाने के लिए। और अब हो क्या रहा है कि सरकार ना तो रिव्यू पिटीशन डाल रही है भाई, कुल मिला के कहने वाली बात है कि पागल बनाया जा रहा है। ना तो HSSC बच्चों का साथ दे रही है, ना ही कोई सरकार बच्चों का साथ दे रही है जो लगे हुए हैं दोस्त। ठीक है भाई, देखो चीजें क्या मैं बता देता हूँ। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने एडवोकेट जनरल के पास भेजा भाई। ठीक है, मुख्यमंत्री साहब के पास गए थे और पत्र भी लिखा भाई उनको। उन्होंने क्या बताया आगे देखो, इसमें बता देता हूँ। ग्रुप सी के 20 ग्रुपों के नियुक्त कर्मचारियों में से सैकड़ों कर्मचारी शुक्रवार को चंडीगढ़ स्थित हरियाणा के मुख्यमंत्री आवास के बाहर एकत्रित हुए। इन उम्मीदवारों में से एक अशोक ने दैनिक सवेरा को बताया कि उन्होंने मुख्यमंत्री आवास के भीतर जाकर मुख्यमंत्री नायब नायब सिंह सैनी से भेंट की, मिले और मुख्यमंत्री से गुहार लगाई कि सरकार पुनर्याचिका दायर करे ताकि 20 ग्रुपों की चयनित उम्मीदवारों की नौकरी बच बची रह सके। उन्होंने दलील दी कि उनकी चयन सूची सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंकों के बगैर जारी हो रखी है। उम्मीदवारों ने दैनिक सवेरा को बताया कि मुख्यमंत्री उन्हें एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन के पास भेजा। जब वे एडवोकेट जनरल से मिले तो उन्होंने कानूनी पहलू बताते हुए कहा कि सरकार की तरफ से पुनर्याचिका दायर नहीं हो सकती है, नहीं हो सकती है क्योंकि पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने अपील खारिज कर दी है। कुछ उम्मीदवारों ने दैनिक सवेरा को बताया कि मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव राजेश खुल्लर ने स्टाफ के हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के सचिव विनय कुमार से उनकी बात कराई थी, मगर सचिव ने एडवोकेट जनरल की कही बात को ही दोहरा दिया। उन्होंने बताया कि अब उन्हें मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव राजेश खुल्लर से ही उम्मीद है कि वो कोई न कोई रास्ता निकाल लेंगे। तो भाई ये अपडेट है और मैं अभी भी बता देता हूँ भाई, देखो आपको बुरी लग रही है लेकिन मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ भाई, इन 20 ग्रुप्स में मैं मैं भी हूँ। ठीक है, तो ये बहम मत रखिएगा कि ये तो ऐसे ही वीडियो डाल रहा है। तो मैं बता देता हूँ भाई, इन 20 ग्रुप्स में एक ग्रुप में मैं भी हूँ जिसमें जो चीज़ें चल रही हैं। ठीक है।
ये देखो भाई, ग्रुप सी में से ज्वाइनिंग कर चुके सात हज़ार युवा हाई कोर्ट पहुँचे। ठीक है भाई, रिव्यू पिटीशन डाली हुई है, लेकिन कोर्ट ने क्या कहा था वो मैं बता देता हूँ। 16 जुलाई को जो आपकी सुनवाई हुई थी ना, 16 जुलाई को जो सुनवाई हुई थी, 16 जुलाई को सुनवाई हुई थी, उसी दिन जो जज साहब है भाई कोर्ट को जो आपका रिव्यू पिटीशन है उसको डिसमिस करने वाले थे। ठीक है, लेकिन नेक्स्ट डेट दी गई। मैंने आपको पहले वीडियो डाल दिया था कि भाई नेक्स्ट नेक्स्ट डेट मिलने वाली है सौ प्रतिशत। तो नेक्स्ट डेट आपको भी पता है कितनी दी गई है, चौबीस जुलाई। हुआ क्या था कोर्ट में मैं पहले बता देता हूँ भाई। हुआ यही था कि हाई कोर्ट ने यही कहा था जज साहब ने कि सुप्रीम कोर्ट ने जब आपकी जो आपने पिटीशन डाली हुई है वो खारिज कर रखी है भाई, ठीक है, मतलब जो आपका पूरा केस ही खारिज कर रखा है कि रिवाइज रिजल्ट ही है वही क्रैश है, तो दोबारा से पेपर होंगे, ये चीज़ बोली गई है। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल रखा है तो हाई कोर्ट उस फैसले को कैसे चेंज कर सकता है, ये चीज़ का प्रूफ जो है जज साहब ने मांगा है, तो वो प्रूफ है नहीं भी, ठीक है। तो नेक्स्ट डेट जरूर दी गई है चौबीस, लेकिन होने जाना कुछ नहीं है, ना ही HSSC बच्चों का साथ दे रही है, ना ही सरकार कोई बच्चों का साथ दे रही है, और 99% पॉसिबिलिटी है भाई आपके पेपर दोबारा होंगे, आपके नहीं हमारे, उनमें मैं भी हूँ, ठीक है। 99% पॉसिबिलिटी है कि पेपर दोबारा होंगे भाई। पढ़ना स्टार्ट कर दो, जो पढ़ेगा, देखो भाई बुरी खबर जरूर है, पढ़ना शुरू कर दो। जो लगे हुए हैं ना भाई उनको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपने मेहनत की हुई है और इतना कंपटीशन नहीं है, आप फिर से वो कर सकते हो चीज़ें, ठीक है। चांसेस ये है कि भाई कोई zero point zero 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 one percent ऐसा चांस है कि फैसला बदला जा सके, अदरवाइज फैसला नहीं चेंज होगा, पेपर दोबारा होंगे और अगस्त के महीने में आपके पेपर कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। सितंबर तक फिर से आपको नौकरी दे दी जाएगी। तो मैं आप सभी साथियों से यही कहूँगा भाई, मेरी एडवाइस आपके लिए यही रहेगी कि आप पढ़ना स्टार्ट कर दें, जॉब पे हैं तो पढ़ते रहें साथ के साथ, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि भाई कोई zero point zero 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 one percent ऐसा चांस है कि बच जाए, अदरवाइज पॉसिबिलिटी नहीं है, ठीक है। तो यही वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए मैंने डालनी थी। उम्मीद करता हूं भाई वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। कहीं भी कोई बेनिफिट हुआ है इस चैनल से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसी ही अपडेट के साथ। जैसे ही चौबीस को कोई फैसला आएगा सबसे पहले वीडियो डालने का काम करूंगा। जैसे ही सोलह को जो नेक्स्ट डेट आई थी सबसे पहले वीडियो मिली थी भाई आपको चैनल के किसी ने नहीं डाली थी। ऐसे ही जो भी अपडेट आएगी तो सबसे पहले वीडियो डालने की कोशिश करूंगा भाई। ऐसा नहीं कि परफेक्ट नहीं बोल रहा हूँ कि सबसे पहले मिल जाए, क्या पता मुझसे पहले कोई डाल दे, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।